दोस्तों पूरी दुनिया में 5G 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 की होड़ लगी हुई है और भारत में भी भारत सरकार ने दोस्तों 5G का स्पेक्ट्रम दे दिया है। Jio, एयरटेल, वीआई, यहाँ तक कि हमारी भारतीय सरकारी कंपनी बीएसएनएल 5G के ट्रायल्स दोस्तों यहाँ पे कर रही है। लेकिन सबसे बड़ी अपडेट निकल के रिलायंस Jio अब यहाँ पे बड़े बड़े मोबाइल मैन्युफैक्चरर्स के साथ अपनी 5G trial कर रहा है और भारत की नंबर वन दोस्तों मोबाइल हैंडसेट बनाने वाली कंपनी Xiaomi, उसके साथ मिलकर दोस्तों यहाँ पे Jio अपने 5G trial done कर रहा है। तो क्या है दोनों की पार्टनरशिप, किस तरह से Jio अपने 5G को मतलब घर घर तक लेके जाने वाला है दोस्तों, Jio फास्टेस्ट 5G होगा, उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। प्लीज बना रहे इस वीडियो के साथ अंत तक। मैं हूं आपका दोस्त नील शेखावत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल techno neil. दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं 5G के बारे में कुछ भी बड़ी अपडेट होती है सबसे पहले आपका भाई techno neil आपको बताता है। मैंने ही सबसे पहले आपको बताया था कि एयरटेल ने दोस्तों दिल्ली में, मुंबई में, फिनिक्स मॉल में, यहाँ तक कि दिल्ली के आसपास के ग्रामीण विस्तार में भी एयरटेल यहाँ पे अपनी 5G trials done कर रहा है और तगड़ी स्पीड लेके आ रहा है। मैंने ही आपको बताया था कि वीआई दोस्तों हमारे गांधीनगर में और गांधीनगर के साथ साथ पूना में दोस्तों यहाँ पे ऑलमोस्ट सबसे फास्टेस्ट 5G speed achieve कर चुका है उन्होंने ऑलमोस्ट पौने चार जीबी। मैंने ही आपको बताया था कि यहाँ पे गांधीनगर, हमारे गुजरात की गांधीनगर डिस्ट्रिक्ट में कुछ गाँव के अंदर दोस्तों यहाँ पे अपने 5G trials Ericsson और नोकिया के साथ मिलकर यहाँ पे वीआई डन कर रहा है। ये सारी चीजें दोस्तों मैंने ही आपको बताई थी और मैंने ही आपको बताया था कि दोस्तों Jio अपना खुद का 5G hardware test कर रहा है। बाकी सारी कंपनीज थर्ड पार्टी पे रिलाई करती है। वोडाफोन आइडिया की बात करूं या बात करूं एयरटेल की, तो ये एरिक्सन के साथ, नोकिया के साथ यहाँ पे मिलकर काम करते हैं। Jio दोस्तों खुद का 5G hardware बना चुका है, जो बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि 5G hardware बनाना आंडू पांडू लोगों का काम नहीं, क्योंकि आज भी अमेरिका दोस्तों, अमेरिकन कुछ कुछ सिलेक्टेड कंपनी जो है वो यहाँ पे अचीव कर सके, उन्हें दोस्तों थर्ड पार्टी के ऊपर रिलाई रहना पड़ता है। वेराइजोन और AT&T जो सबसे बड़े टेलीकॉम ऑपरेटर है, उनके पास 5G नहीं है, उन्हें दोस्तों वेंडर्स लेने पड़ते हैं। लेकिन Jio खुद का 5G hardware develop कर चुका है, जो फ्यूचर में एक्सपोर्ट भी करेगा पूरी दुनिया में। अब दोस्तों सबसे बड़ी खबर निकल गई कि Jio दोस्तों यहाँ पे 5G trials तो पूरे भारत में यहाँ पे रन कर रहा है, लेकिन उसके साथ साथ हम यहाँ पे बड़े बड़े हैंडसेट मैन्युफैक्चरर्स के साथ मिलके, उनके साथ मिलके अपने 5G को कंपेटेबल बना रहा है, क्योंकि फाइनली नेटवर्क तो आ जाएगा, लेकिन क्या फोन उस तरह के बन रहे हैं जो 5G को सपोर्ट करेंगे? इस चीज के लिए Xiaomi के साथ पार्टनरशिप की है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं दोस्तों, Xiaomi Jio partners for 5G trials using Redmi Note 11। Redmi Note 11 दोस्तों जो आने वाला टाइम में आने वाला भारत के अंदर, इस फोन के अंदर दोस्तों यहाँ पे दोनों ने मिलके 5G trials run किए हैं। Xiaomi India on Monday said that Jio hands with, उन्होंने दोस्तों यहाँ पे uh, हाथ मिलाया Jio के साथ, एक कंडक्ट 5G trials दोनों ने रन किया है। जो स्मार्टफोन यहाँ पे यूज किया गया वो Redmi Note 11T है दोस्तों, 5G smartphone, उसको यहाँ पे इस ट्रायल के अंदर यूज किया गया है। और यहाँ पे क्या क्या चीज होगी 5G दोस्तों, यहाँ पे stand alone technology plus 5G stand alone lab trial होगा दोस्तों, यहाँ पे उसको यूज किया जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे डिवाइस होगा उसको वेरियस सिनारियो में देखा जाएगा, अलग अलग सिनारियो में, ठंडी, गर्मी, बरसात, बाढ़, बाढ़ तो नहीं आती, लेकिन सारी सिचुएशन में दोस्तों देखा जाएगा कि फोन कैसे परि, इस परि, चेंज जो इन्वायरमेंट चेंज होता है उसके अंदर कैसा दोस्तों आउटपुट दे रहा है, कैसा दोस्तों यहाँ पे इसको सिग्नल इंस्पेक्शन इसको मिल रहा है। उसके साथ साथ दोस्तों कुछ पर्टिकुलर बैंड यहाँ पे यूज किए जाएंगे। Redmi Note 11T जो है दोस्तों वो सात बैंड्स के साथ आता है। यस, एस ए दोस्तों सिंगल स्टैंड अलोन बैंड्स आएंगे इसमें N one, N three, N five, N eight, N twenty eight, N forty और एन सेवेंटी एट। और नॉन स्टैंड अलोन बैंड्स दोस्तों वो भी इसके अंदर आने वाले N one, N three, N forty और N seventy eight. इन पर्टिकुलर सेवन बैंड्स को दोस्तों चेक किया जा रहा है क्या ये Jio के 5G के साथ कंपेटेबल है, क्योंकि फाइनली जो कंपनियां स्मार्टफोन बना रही हैं तो जब आपका नेटवर्क प्रोवाइडर अगर आपको सही स्पीड नहीं दे पाएगा आपके फोन के अंदर तो कोई मतलब नहीं। इसलिए फिलहाल दोस्तों बड़ी बड़ी कंपनी Xiaomi जैसी कंपनी रिलायंस Jio के साथ टाई अप करी, जिससे Xiaomi के जितने भी यूजर्स हो दोस्तों उन्हें Jio का पावरफुल 5G network देखने को मिले जब Jio 5G launch करेगा। तो ये थी सबसे बड़ी खबर दोस्तों। Jio धीरे धीरे यहाँ पे बड़े बड़े स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स के साथ मिलकर अपनी 5G का डेमो दे रहा है, अपनी ट्रायल्स यहाँ पे डन कर रहा है, जिससे जब भी भारत के अंदर 2022 के मिड तक या एंड तक जब 5G launch हो तो सभी इंसानों को, मतलब पूरे भारत के अंदर सभी को दोस्तों यहाँ पे 5G बहुत तगड़ी स्पीड यहाँ पे मिले। तो मुझे बताइए दोस्तों आप 5G से कितने एक्साइटेड और आपको क्या लगता है कि भारत में 5G कौन लाएगा सबसे पहले, Jio, एयरटेल, वीआई या हमारी भारतीय सरकारी कंपनी बीएसएनएल सबको चौंका देगी 5G लाके? नीचे कमेंट जरूर करना फ्रेंड्स, और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो थम्स अप जरूर दे देना। आपके भाई का चैनल है, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सारे दोस्तों के साथ, उन्हें डेफिनेटली अच्छा लगेगा। पहली बार हमारे चैनल पर, पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, जो लाल कलर का बटन है इसको जरूर दबा देना। उसको दबाने से आप हमारे वीआईपी मेंबर बन जाएंगे। इसके पास देखिएगा घंटे का बटन, उसको भी जरूर दबा देना। उसको दबाने से जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा मेरे चैनल पर आप देख सकेंगे मेरा नया वीडियो, तो प्लीज़ घंटे के बटन को जरूर दबा देना। और इस वीडियो को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर तो जरूर करना, लेकिन उसके साथ साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लेना, क्योंकि उसको फॉलो करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज हमारे मोटिवेशन के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करिए। आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नई बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye, take care, always keep smiling.